Practice sheet number two अपन डिस्कस कर लेते हैं। तो जिन्होंने अब तक ट्राई नहीं की वो डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके ज़रूर ट्राई करें, फिर देखोगे तो मज़ा आएगा। और उम्मीद है कि बाकी लोगों ने सबने ट्राई की होगी और बहुत ही ईजी वाले क्वेश्चन थे तो आपके आंसर भी आए होंगे। फिर भी एक बार आप क्रॉस चेक कर लो आपका आंसर सही है या नहीं है। ठीक है, फर्स्ट वाली प्रॉब्लम ये दिया है कि आपके पास करंट की वैल्यू गिवन है और सप्लाई वोल्टेज की इंफॉर्मेशन गिवन है। पहले पार्ट में पूछा है average of square of current, यानी करंट के स्क्वायर के जब आप एवरेज करोगे तो वो कितना आएगा। आपको पता है स्क्वायर करंट की वैल्यू को स्क्वायर करके फिर उसकी एवरेज वैल्यू निकाल के फिर आप रूट लेते हो तो उसको अपन बोलते हैं आर एम एस, और ये आपको गिवन है कितना, थ्री। तो आपके पास स्क्वायर का एवरेज कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। तो पहले पार्ट का आंसर आएगा नाइन। दूसरे पार्ट में आपसे बोला है amplitude of the supply voltage, यानी कि पीक वोल्टेज पूछा है। पीक वोल्टेज कितना होता है, वो होता है root two times V R M S. V R M S कितना गिवन है, टू हंड्रेड, तो ये आंसर आ गया टू हंड्रेड रूट टू। ठीक है, बहुत ही ईजी वाला था, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पार्ट में देखो, which of the following two wave form shown in the figure has the higher value of average value. इन दोनों ग्राफ में पहले डिफरेंस देखो, दोनों की पीक वैल्यू इक्वल है, बिल्कुल दोनों की पीक वैल्यू इक्वल है। दोनों का ग्राफ स्ट्रेट लाइन का है, है। यहाँ स्ट्रेट लाइन इंक्रीजिंग है और यहाँ स्ट्रेट लाइन डिक्रीजिंग है। सेकंड डिफरेंस कहाँ आ रहा है, यहाँ टाइम पीरियड, पीरियोडिक फंक्शन का टाइम पीरियड कैपिटल टी, यहाँ टाइम पीरियड इतना है टी बाई थ्री। और कोई डिफरेंस है नहीं है, यानी कि स्लोप चेंज है, स्लोप से कोई फर्क नहीं पड़ता, स्ट्रेट लाइन का ग्राफ है और इनिशियल जीरो से वी नॉट, ये भी जीरो से वी नॉट। ठीक है, तो दोनों की एवरेज वैल्यू इक्वल आएगी। कितनी आएगी वो, peak value divide by two, और दोनों की even R M S value भी इक्वल आएगी। आर एम एस वैल्यू कितनी आती, peak value divide by root three. ये अपने आर एम एस और वी एवरेज वाले लेक्चर के अंदर डिस्कस हो चुका है, ये वाला वेव फॉर्म स्ट्रेट वाला, ठीक है, जिसे आप ट्रायंगुलर एसी भी बोलते हो। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वही ट्रायंगुलर एसी ही गिवन है और बोला कि कौन से पार्ट के आर एम एस वैल्यू इक्वल ज़्यादा होगी, दोनों की इक्वल होगी, और पूछा जाए कितनी होगी तो V naught divide by root three. ठीक है, दोनों के आर एम एस वैल्यू इक्वल रहेगी। नेक्स्ट ये वाला पार्ट थोड़ा सा डिफरेंट है, यहाँ पे बोला है कि आर एम एस और एवरेज वैल्यू का रेशियो चाहिए। ठीक है, आर एम एस और एवरेज का रेशियो चाहिए। अब यहाँ पे एक पीरियोडिक फंक्शन गिवन है जिसका टाइम पीरियड कितना है, फोर सेकेंड। फोर सेकेंड के बाद में रिपीटेशन स्टार्ट हो जाएगा। पूरे इन्फाइनाइट तक का ग्राफ नहीं बनाया हुआ है, लेकिन आपको पता लग रहा है फोर सेकेंड के बाद में रिपीटेशन स्टार्ट हो रहा है, तो जीरो से फोर तक के बारे में ही बात करनी है हमें।
ज़ीरो से फोर तक की बात करें, ज़ीरो से टू तक की ग्राफ तो हमें पता है और टू के बाद तो कुछ है ही नहीं। तो यदि मैं आर एम एस वैल्यू की बात करूँ कि वी आर एम एस कितना होगा, तो वी आर एम एस का वो जो फॉर्मूला है ना कि अपन ज़ीरो से फोर तक वी को इंटीग्रेट करेंगे, वी के स्क्वायर को divide by four minus zero, फिर पूरे की पावर वन बाई टू, यही फॉर्मूला होता है। एक काम करते हैं, इसमें मैं थोड़ा सा मॉडिफाई कर देता हूँ, जो लिमिट है ना वो ज़ीरो से टू तक अलग लिख देता हूँ और फिर लिमिट आपके पास टू से फोर तक अलग कर देता हूँ। ऊपर वाले इंटीग्रेशन को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ और नीचे वाले फोर को भी लिख देता हूँ टू मल्टीप्लाई बाई टू और पूरे की पावर वन बाई टू। अब देखो एक वन बाई टू बाहर ले लेता हूँ तो बाहर आएगा वन अपॉन रूट टू, ये वाला पार्ट का इंटीग्रेशन तो ज़ीरो रहेगा और जो रिमेनिंग पार्ट बचता है उसको मैं बोल सकता हूँ V R M S from zero to two है, तो ज़ीरो टू टू का जो V R M S straight line है तो वो कितना है कि peak value divide by root three, तो ये आपके पास under root three divide by under root two, ये आ गई वी आर एम एस आ गया। अब बात कर लेते हैं एवरेज की। यदि आप एवरेज की बात करोगे तो फिर से मैं एवरेज में भी वही बात करूंगा। एवरेज में इंटीग्रेशन करेंगे ज़ीरो से two plus integration two to four, नीचे divide by four minus zero को लिख दूँ टू मल्टीप्लाई बाई टू, ये वाला पार्ट अगेन ज़ीरो है, इतना पार्ट तो ज़ीरो से टू तक का एवरेज पूछा है और ज़ीरो से टू तक का एवरेज कितना है, peak value divide by two, तो थ्री बाई टू यानी कि थ्री बाई फोर, यही होना चाहिए। ठीक है भाई, अब आपके पास रेशियो पूछा है V R M S divide by V average, तो वी आर एम एस की value root three divide by root two और एवरेज कितना है थ्री डिवाइड बाई फोर, ठीक है, जिसे लिख सकता हूँ two root two multiply by two, ये कितना आ जाएगा एक टू एज इट इज़, एक टू से रूट टू से root two cancel out, divide by root three, ये आपके पास रेशियो आ जाएगा वी आर एम एस और एवरेज का। ठीक है, देखो इस फिफ्थ वाली प्रॉब्लम के अंदर ये गिवन है कि हमारे पास एक क्लाउड और अर्थ के बीच की जो सेपरेशन है वो वन किलोमीटर है और during the lightning discharge The current which flow is sinusoidal, और साइन का ग्राफ कहाँ से, एक ज़ीरो से पाई तक का ग्राफ गिवन है। तो ये बेसिकली एक साइन वेव है, और यदि मैं साइन थीटा का ग्राफ मानूँ तो थीटा की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक का, zero to one eighty degree तक का ग्राफ गिवन है, ठीक है। और ये कैपिटल टी की वैल्यू गिवन है ज़ीरो पॉइंट टू मिली सेकेंड, और ये जो करंट की पीक वैल्यू है one fifty seven kilo ampere. Assume that discharge happen when the electric field in the air between the cloud and earth become equal to the breakdown field. Breakdown field की वैल्यू कितनी है, थ्री मल्टीप्लाई बाई टेन की power six. One by one part हम बात करते हैं। पहले पार्ट में पूछा है कि आपके पास टोटल कितना चार्ज फ्लो होगा। नेक्स्ट पार्ट में पूछा है कि एवरेज करंट कितनी होगी। साइन वेव गिवन है और साइन वेव की जो एवरेज करंट है उसका फॉर्मूला आपको ऑलरेडी अपन डिराइव कर चुके हैं। यदि आप, अ, एक साइकिल की बात, आधे साइकिल की बात करते हो जीरो से पाई तक के साइन की, तो वो कितना आता है, वो आता है two times peak value divide by pi. I naught की वैल्यू गिवन है आपके पास, आई नॉट की वैल्यू कितनी है, 157 किलो एम्पियर। तो ये आपके पास एवरेज करंट आ गई, आई एवरेज आ गई। ये दूसरे पार्ट का आंसर। पहले पार्ट में चार्ज पूछा है, एवरेज करंट के फिजिकल सिग्निफिकेंस हमने बताया था कि एवरेज करंट ही चार्ज के बारे में बताएगी। तो चार्ज को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, I average multiply with time interval. I average की वैल्यू अभी अपन ने निकाली है two upon pi multiply with one fifty seven multiply with ten की पावर थ्री, और टाइम इंटरवल कितना है ज़ीरो पॉइंट टू मिली टेन की पावर माइनस थ्री। तो ये आपके पास चार्ज आ जाएगा कूलाम में, ये आपके पास चार्ज की वैल्यू आ गई। नेक्स्ट पार्ट हम पूछा है कि अर्थ और क्लाउड के बीच में जो कैपेसिटर बन रहा है उसका कैपेसिटेंस कितना है। ये वाला थोड़ा सा डिफरेंट पार्ट है। ये सपोज मैं अर्थ सरफेस मान लेता हूँ और यहाँ कहीं क्लाउड, तो ये वाला जो रीजन है इस रीजन का आपको चाहिए कि कैपेसिटेंस कितना है। अब इस रीजन का कैपेसिटेंस ये अभी ज़्यादा डायमेंशन के बारे में भी नहीं बताया, बस ये बताया कि यहाँ से ये जो सेपरेशन है इसको यदि मैं डी मानता हूँ तो ये डी गिवन है, separation between earth and cloud ये गिवन है। उसके अलावा यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है जिस मोमेंट पे ब्रेकडाउन होता है।
वो electric field E naught given है। तो इस ई नॉट के हेल्प से मैं पोटेंशियल डिफरेंस बता सकता हूँ क्लाउड और अर्थ के बीच का। वो कितना हो जाएगा? वो हो जाएगा मेरे पास E naught multiply by D. E naught बोले तो थ्री मल्टीप्लाई बाई टेन की पावर सिक्स, और सेपरेशन कितनी है? वन किलोमीटर, तो टेन की पावर थ्री मीटर। ये आ गया वोल्ट के अंदर पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। ये पोटेंशियल डिफरेंस आ गया है और चार्ज आपको पता है, तो क्या मैं कैपेसिटेंस लिख सकता हूँ? आपके पास फॉर्मूला होता है ना, Q is equal to C V, यही होता है। तो यहाँ से मैं C कितना लिख सकता हूँ? Q upon V। Q आपने अभी डेराइव किया है फर्स्ट पार्ट में, और V अपन ने ये लिख दिया। दोनों वैल्यू पुट करोगे C आ जाएगा आपके पास फैरेड के अंदर। अरे C की वैल्यू आ जाएगी ना फैरेड में। तो इस तरीके से इस पार्ट को अपन सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। ये वाली बहुत ही मज़ेदार प्रॉब्लम है सिक्स वाली। इसके अंदर आपको सोर्स वोल्टेज की इंफॉर्मेशन नहीं गिवन है, लेकिन तीनों एलिमेंट जो है उनकी इंफॉर्मेशन गिवन है। एक एलिमेंट आपको बोला है रेजिस्टेंस है, बाकी दो एलिमेंट क्या है उसके बारे में नहीं बताया, लेकिन तीनों के ऊपर पोटेंशियल डिफरेंस गिवन है। तो मैं इफेक्टिव जो पोटेंशियल डिफरेंस है वी एस वो निकाल सकता हूँ फेजर डायग्राम से, ठीक है। तीनों के वोल्टेज को विथ फेज ऐड करूँगा तो टोटल आ जाएगा। देखो तीनों को फेज को ऐड करते हैं भाई सबसे पहले ये मैं मान लेता हूँ इधर पोटेंशियल है जो रेजिस्टेंस के ऊपर है, मैं इसी को रेफरेंस लाइन मानता हूँ, ठीक है। और वोल्टेज जो रेजिस्टेंस के ऊपर है उसकी वैल्यू न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी है, वी। फेजर के अंदर आप क्या करते हो, जो पीक पीक वैल्यू या जो आरएमएस है उन्हीं का बनाते हो ना, तो पीक वैल्यू वी और फेज में साइन ओमेगा टी का रेफरेंस मान लिया, ठीक है। तो उसी लाइन पे अब देखते हैं जो डिवाइस हमारे पास ए वाली है इसके ऊपर पोटेंशियल कितना है, तो वो रूट टू टाइम्स we और इससे नाइन फोर्टी फाइव डिग्री आगे, तो इधर की तरफ हमारे पास कहीं ना कहीं आ रहा है वो ऐसे, ये आ रहा है रूट टू टाइम्स we, ये वी ए की वैल्यू है, बराबर है। और ये एंगल आपको गिवन है फोर्टी फाइव, वी ए का पोटेंशियल फोर्टी फाइव से आगे। वी बी की बात करेंगे तो वी बी का पोटेंशियल नाइन्टी से आगे, लेकिन न्यूमेरिकल वैल्यू उतनी है वी, ये वी बी की बात हो रही है, ठीक है। और ये एंगल 90 डिग्री। अब अपन इन तीन वेक्टर को ऐड करना है, तो एक काम करते हैं पहले दो वेक्टर को ऐड कर लेते हैं। पहले मैं वी आर और वी बी का रिजल्टेंट देखता हूँ, तो दो वेक्टर इक्वल मैग्नीट्यूड के 90 डिग्री पे, तो रिजल्टेंट एंगल बाइसेक्टर पे रूट टू टाइम्स, तो इधर आ जाएगा हमारे पास इन दोनों का रिजल्टेंट कितना आएगा, रूट टू टाइम्स वी. ये बेसिकली आपके पास वी बी और वी आर इन दोनों का रिजल्टेंट आया है। ठीक है, अभी वी ए के साथ ऐड करना है। वी ए के साथ ऐड करोगे तो वी एस आ जाएगा। वी एस की न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी आ जाएगी? दो वेक्टर इक्वल मैग्नीट्यूड के सेम डायरेक्शन पे तो डबल कर दूँ तो ये आ गया आपके पास वी एस। अब देखो वी एस वी आर के साथ कितना एंगल बना रहा है? 45 डिग्री। ठीक है, अच्छा अब इस सर्किट में जो करंट होगी, सर्किट की करंट, तो वो रेजिस्टेंस के ऊपर तो करंट और वोल्टेज सेम डायरेक्शन में होंगे, तो आपके पास करंट की यदि मैं फेज की बात करूं तो करंट का फेजर इधर आएगा। न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं पता, लेकिन करंट का फेजर इधर आएगा, इसकी गारंटी है। हाँ है ना, क्योंकि रेजिस्टेंस के ऊपर करंट और वोल्टेज सेम डायरेक्शन होनी चाहिए और सब कुछ सीरीज में है तो करंट तो सबके लिए उतनी है। तो वी एस और करंट के बीच का एंगल कितना आ गया? 45 डिग्री। और कौन लीड कर रहा है? लीड हमारे पास वोल्टेज लीड कर रहा है। क्या कर रहा है? तो इस सर्किट के अंदर V lead I by 45 degree, 45 degree से करंट, उसे वोल्टेज करंट को लीड कर रहा है, यही नज़र है। और हमसे यही पूछा था phase difference between current and voltage, तो आंसर आएगा 45 डिग्री। बढ़िया ना। ये एक और बहुत ही प्यारी सी प्रॉब्लम है। इसमें क्या गिवन है, एक रेजिस्टेंस और कैपेसिटर सीरीज में कनेक्टेड है और सप्लाई वोल्टेज की इक्वेशन आपको पता है और ओमेगा भी गिवन है। और पहले पार्ट में पूछा है कि भाई आप पावर का प्लॉट कीजिए और वहाँ पे मैक्सिमम और मिनिमम पावर को ज़रूर मेंशन कीजिए ग्राफ पे। ठीक है, कर देंगे पावर। तो पावर के लिए तो हमें करंट चाहिए होगी, करंट चाहिए ना, तो सबसे पहले करंट की बात करते हैं भाई। करंट के लिए सर्किट का पहले इम्पीडेंस निकाल लेते हैं। तो मैं सर्किट का इम्पीडेंस ट्रायंगल बनाता हूँ। तो इम्पीडेंस ट्रायंगल मुझे रिएक्टेंस की ज़रूरत पड़ेगी एक्स सी की, और रिएक्टेंस एक्स सी कितना होता है, वो होता है सी ओमेगा। सी की वैल्यू देखो, सी की आपके पास सी की जगह सी, और ओमेगा कितना है, ओमेगा है one upon root three R C. तो आपके पास एक्स सी की वैल्यू आ गई रूट थ्री टाइम्स आर। अब मैं इम्पीडेंस ट्रायंगल बना देता हूँ। ये मेरे पास रेजिस्टेंस आर और इम्पीडेंस आपके पास 90, ये रिएक्टेंस 90 डिग्री पीछे रूट थ्री टाइम्स आर, और इधर की तरफ आ जाएगा मेरे पास इम्पीडेंस जेड। ठीक है, और इम्पीडेंस जेड की वैल्यू क्या लिखेगी, इन दोनों का रिजल्टेंट दो vector 90 degree root A square plus B square का रूट, तो ये आ जाएगा टू टाइम्स आर. ठीक है, और ये एंगल मैं इजीली पता कर सकता हूँ, ये एंगल फेज फाइव कितना है, आप sine theta cos theta tan theta कुछ भी लगाते हो, आप इजीली बता सकते हो ये एंगल होना चाहिए हमारे पास सिक्सटी डिग्री। ये सिक्सटी आएगा तो हमारे पास ये पता लग गया फ़ेज़ डिफरेंस कितना है। वैसे नहीं पूछा, लेकिन पूछा जाए तो भी हमें लिख सकते हैं। और जो करंट की इक्वेशन है, उस करंट की इक्वेशन को मैं लिख सकता हूँ current I is equal to I naught sine omega t, और फिर आपके पास फ़ेज़ डिफरेंस की बात करेंगे। अच्छा, आरसी सीरीज सर्किट के अंदर कौन लीड करता है? करंट लीड करता है। तो करंट और वी के बीच का जो फ़ेज़ डिफरेंस रहेगा वो जेड और आर के बीच वाला इक्वल एंगल रहेगा सिक्सटी डिग्री। करंट आगे रहेगी तो मैं लिख देता हूँ प्लस सिक्सटी डिग्री, कोई दिक्कत नहीं ना। और आई नॉट की वैल्यू को मैं लिख सकता हूँ V naught divide by Z, V naught divide by Z, Z बोले तो टू टाइम्स आर, जेड बोले तो टू टाइम्स आर. तो ये आ गया आपके पास करंट आई की इक्वेशन, ठीक है। इसे मैं इक्वेशन टू और जो आपके पास वी की इक्वेशन गिवन है इसे इक्वेशन वन ले लेता हूँ, ठीक है, इसे इक्वेशन वन ले लेते हैं। अब यदि पावर पूछा जाए तो पावर के लिए मैं ये लिख सकता हूँ, हमारे पास पावर पी किसी भी टाइम पे, मेरे को एवरेज पावर वगैरह नहीं पूछा, वो पूछा मैं जल्दी निकाल लेता, कोई दिक्कत नहीं। आपको ग्राफ प्लॉट करना है तो इंस्टेंटेनियस पावर को मैं लिखूंगा वोल्टेज मल्टीप्लाई विद करंट, दोनों टाइम के साथ वेरी करें, दोनों की वैल्यू पुट कर देते हैं। वी की value V naught sine omega t और करंट की value V naught upon twice of R sine omega t plus sixty degree. यही है, थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो ये बनेगा वी नॉट का square divide by twice of R sine omega t और sine omega t plus sixty degree. यही है। एक काम करते हैं, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हमारे पास फॉर्मूला बन रहा है two sine A sine B. और two sine A sine B क्या होता है? Cos A minus B minus cos A plus B. तो फॉर्मूला लगा देते हैं अपन, ये बन जाएगा वी नॉट का square divide by four R, आगे वाला part cos A minus B, cos A minus B करोगे तो ये माइनस सिक्सटी या प्लस सिक्सटी कुछ भी लिखो, minus cos A plus B, A plus B करोगे तो two omega t plus sixty degree, यही पार्ट बनेगा। अच्छा, ये आ गया वी नॉट का square divide by four R, ठीक है। ये आपके पास वन बाई ये कॉस सिक्सटी या माइनस सिक्सटी कितना होता है, वन बाई टू, तो one by two minus cos Two omega t plus sixty degree. तो ये हमारे पास power as a function of time आ गया। इक्वेशन थ्री, इसी को प्लॉट करना है। इक्वेशन थ्री का हमें ग्राफ बनाना है। अच्छा, इक्वेशन थ्री के यदि आप ग्राफ बनाने जाओगे तो ग्राफ को दो पार्ट में अपन सॉल्व करेंगे। देखो भाई, एक तो सबसे पहले इसका ग्राफ बना देंगे, ठीक है, फिर आपके पास ये वाला जो वैल्यू है वन बाई टू, इसका ग्राफ बनाएंगे। वन बाई टू में से इसके ग्राफ को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, वन बाई टू में से इसके ग्राफ को सब्ट्रैक्ट करेंगे। ये आप एक काम करो, इसका ग्राफ बना के उस ग्राफ को उल्टा करेंगे, नेगेटिव आ जाएगा, फिर इसमें वन बाई टू ऐड करना मतलब पूरे ग्राफ को वन बाई टू से ऊपर शिफ्ट करना होता है, और तो कुछ नहीं होता है। अरे कॉस का ग्राफ कैसा आता है आपको पता ही है, ठीक है। तो कॉस वाला ग्राफ को ही आपके पास उसको कॉस ग्राफ को उल्टा करके फिर वन बाई टू नंबर से ऊपर की तरफ शिफ्ट करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से अब ये मिनिमम मैक्सिमम की बात कर लो भाई, यहाँ पे दो वैल्यू आएगी, यही वेरिएबल है, बाकी तो कुछ है नहीं। इसकी एक बार वैल्यू आ सकती है वन और एक बार वैल्यू आएगी माइनस वन। दोनों पे देख लो पावर कितनी आ रही है। जब आप वन लोगे तो one by two minus one, ठीक है, one by two minus one कितना होगा, माइनस वन बाई टू, तो ये बनेगा वी नॉट का स्क्वायर माइनस के अंदर एट are. जब आप माइनस वन लोगे तो प्लस का थ्री बाई टू आएगा, तो थ्री we not का square divide by eight R. ये आपके पास आ जाएगी मिनिमम पावर, ये आपके पास मैक्सिमम पावर, ठीक है। और ग्राफ को यदि आप रफली चेक करना है तो पहले एक काम करो, ग्राफ को स्टेप बाय स्टेप बनाओ, गलती नहीं होगी, ठीक है। सबसे पहले देखो कॉस का ग्राफ कैसा आता है। तो कॉस का ग्राफ हमारे पास इस तरीके से मैं लिखता हूँ, यही आएगा। ये आपके पास कॉस का ग्राफ है। अब इस ग्राफ को सबसे पहले तो उल्टा करना है, तो ग्राफ को उल्टा करेंगे तो ये ग्राफ ऐसा बनेगा इस तरीके से, ठीक है। और फिर इस ग्राफ के अंदर वन बाई टू नंबर अपन ऐड कर देंगे। क्या कर देंगे, वन बाई टू ऐड कर देंगे, तो ये ग्राफ पूरा ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो इफेक्टिवली ये ग्राफ ऐसा बनेगा। फाइनल मैं ग्राफ बना रहा हूँ, वन बाई टू से ऐड करोगे तो ये ग्राफ आपके पास इस तरीके से आप ऊपर की तरफ शिफ्ट करो, यानी कि आप ये रेफरेंस लाइन मान लो ना, ऑटोमेटिक ग्राफ बन जाए। इसको रेफरेंस मानो, ये टाइम वाली इक्वेशन ले लो भाई, ओमेगा टी या टी की इक्वेशन, और इधर की तरफ पावर की इक्वेशन, ऑटोमेटिक ग्राफ बन गया, ठीक है। ये आपके पास मिनिमम पावर आ जाएगी और ये मैक्सिमम पावर आ जाएगी।
ठीक है, मिनिमम पावर कितनी है, माइनस वी नॉट का square divide by eight R. Maximum कितनी है, प्लस के अंदर थ्री वी नॉट का square divide by eight R. ठीक है, अरे ठीक है ना। अच्छा फ्रिक्वेंसी आप देखोगे तो पावर की जो फ्रिक्वेंसी है टू ओमेगा है, ठीक है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो ये आपके पास पहले पार्ट जो पूछा है ना इन्होंने कि ग्राफ कैसा आएगा, तो ग्राफ की इंफॉर्मेशन आप बता सकते हैं। दूसरे पार्ट में पूछा है how does the plot change if capacitor is removed and only R remains connected to the source. यदि आप कैपेसिटर को हटा दोगे, सिर्फ रेजिस्टेंस होगा तो क्या होगा भाई, जब अकेला रेजिस्टेंस होगा तो करंट की इक्वेशन नॉर्मल अपन ये लिख देंगे, करंट आई आपके पास V naught divide by R sine omega T, और कोई फेज डिफरेंस नहीं, तो करंट और ये दोनों सेम फेज में आ जाएगा, और आ जाएगा ना। अरे करंट और रेजिस्टेंस। अब आप यदि पावर की बात करोगे तो दोनों का आप मल्टीप्लाई करो तो आ जाएगा वी नॉट का square divide by R sine square omega T. ठीक है, साइन स्क्वायर ओमेगा टी, तो इसका ग्राफ प्लॉट कर दोगे, देखो ग्राफ कैसा आएगा, सिर्फ पॉजिटिव में बनेगा ग्राफ। ये आपके पास इधर पावर इधर टाइम, तो ग्राफ ऐसा बनेगा हमारे पास। एक सेकंड दूसरे कलर में बना देता हूँ मैं। फाइनल ग्राफ ऐसे बनेगा, जो नेगेटिव वाला पार्ट है वो भी ऊपर आ जाएगा। ठीक है, ये ग्राफ की वैल्यू रहेगी। मैक्सिमम वैल्यू कितनी रहेगी, वो रहेगी हमारे पास वी नॉट का square divide by R. Minimum value कितनी रहेगी, ज़ीरो। ठीक है, अच्छा लास्ट पार्ट में क्या पूछा है, plot the graph when only C remains connected to the source and R is removed. R को यदि अपन हटा देंगे और सिर्फ सी रहेगा तो क्या रहेगा। वैसे ये दोनों जो बी और सी वाला पार्ट है ना, ये अपन डेरिवेशन में कर चुके हैं। प्योर आर पे मैंने पावर का ग्राफ बनाया और प्योर सी पे बनाया, तो वहाँ से भी आप देख सकते हो। नहीं तो दूसरा तरीका मैंने बताया ना कि आप पहले करंट की बात करोगे, करंट को क्या लिखोगे, V naught divide by R की जगह एक्स सी, एक्स सी बोले तो वन अपॉन सी ओमेगा। ठीक है, एक्स सी की वैल्यू आपको पता है रूट थ्री टाइम्स आर. ठीक है, फिर आप लिखोगे साइन ओमेगा टी। अब देखो प्योर सी के अंदर क्या होता है, करंट लीड करती है तो plus ninety degree, sine ninety plus theta क्या होता है, कॉस थीटा, तो ये आ जाता है आपके पास V naught divide by root three times R cos omega T. ठीक है, अब ये करंट और पोटेंशियल को मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर की इक्वेशन बन जाएगी। ठीक है, और पावर की इक्वेशन के अंदर आप टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो two sine A sine B, sine two theta का फॉर्मूला बन जाएगा।
अरे साइन टू थीटा का फॉर्मूला बन जाएगा। तो अगेन आप पास पावर एक साइनोसॉइडल वेव आएगी जिसका आपको फ्रिक्वेंसी डबल होगी, और कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप इजीली तीनों पार्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। काफ़ी मज़ेदार प्रॉब्लम थी ना। अब ये जो नेक्स्ट दो प्रॉब्लम है ये बहुत ही प्यारी प्रॉब्लम है और मैंने बार बार मेंशन किया है कि आपको देख के बताना पड़ेगा इस टाइप की प्रॉब्लम को कि क्या टिक करना है, ठीक है। वीडियोस के अंदर मैंने बताया था कि फेजर क्या बताता है और किरचॉफ्स लॉ से दो अलग अलग इक्वेशन क्यों आती है। देखो एट वाली प्रॉब्लम दिया है कि आपके पास एक रेजिस्टेंस और कैपेसिटर सीरीज में कनेक्टेड है और आपका अप्लाइड वोल्टेज है टेन वोल्ट, ठीक है, और वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर आपको गिवन है एट वोल्ट, ठीक है, वोल्टेज अक्रॉस आर पूछा है। अच्छा यहाँ कुछ भी मेंशन किया है क्या, किसी किस टाइम पे बोला है? नहीं, कुछ भी मेंशन नहीं किया। तो सारी R M S values given है हमें, और R M S values given है फिर अपन फेजर की तरफ जाएंगे। हम बोलेंगे कि रेजिस्टेंस के ऊपर जो हमारा we are रहेगा, ये मान लेते हैं इधर की तरफ we are, तो कैपेसिटर वाला जो वी आपके पास वी सी रहेगा वो वापस 90 डिग्री पीछे रहेगा, तो ये आपके पास वी सी और ये आपके पास रहेगा कहीं ना कहीं वी एस, ये रहेगा वी एस। ये वैल्यू आपको we are वाली वैल्यू पूछी है, वी एस ये आपको गिवन है, कितना है ये एट है, सॉरी वी सी एट है और वी एस कितना है टेन है। तो we are आप बोल सकते हो ये कितना होना चाहिए, ये आपके पास सिक्स होना चाहिए, और ये होगा दोनों के बीच का फेज डिफरेंस फाइव। आप लिखने चाहो तो टेन फाइव कितना हो जाएगा, तो टेन फाइव की न्यूमेरिकल वैल्यू होगी फोर अपॉन थ्री, यानी कि फाइव हमारे पास tan inverse, tan inverse four by three, tan inverse four divide by three. तो ये आंसर रहेगा। क्या नहीं करना है कि ये टेन है, यहाँ एट है तो यहाँ टू होगा, ये बिल्कुल नहीं बोलेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट वाली पाओ, यहाँ बोला है कि किसी मोमेंट पे आप in the circuit on the if the E M F of the source at at an instant is five volt, किसी एक मोमेंट पे बोला है कि फाइव वोल्ट है, अप्लाइड कितना उसकी नहीं बात करी, किसी एक मोमेंट पे यहाँ फाइव था, पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस कैपेसिटर फोर है, यहाँ वाला फाइव था, यहाँ वाला फोर था, उस मोमेंट पे आर के ऊपर कितना होगा। अब आप फेजर से करोगे तो आंसर कितना आएगा थ्री, तो थ्री वाला आंसर नहीं होगा, आप फेजर से नहीं करोगे, ठीक है, यहाँ किसी एक इंस्टेंट पे पूछा है तो किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ से एल्जेब्रिक सम ज़ीरो होना चाहिए। वैसे यहाँ पे एक और इन्फॉर्मेशन गिवन होनी चाहिए, एक तो वी एस की पोलैरिटी गिवन होनी चाहिए कि ये हायर और ये लोअर, या फिर ये लोअर ये हायर, इन दोनों में से क्या है, नहीं गिवन है। इधर देखो ये वाला आपके पास हायर, ये लोअर, या फिर उल्टा, ये इन्फॉर्मेशन भी नहीं गिवन है। तो इसके हिसाब से तो बहुत सारी पॉसिबिलिटीज बन जाएगी। अरे हाँ है ना, आपके पास ये दोनों ऐड भी हो सकते हैं, ये दोनों ऐड होंगे तो कितना आएगा, फाइव और फोर का नाइन, तो आपके पास अप्लाइड आर के ऊपर नाइन हो सकता है आंसर, माइनस नाइन भी हो सकता है। ठीक है, अच्छा और क्या हो सकता है, और इन दोनों का आप सब्ट्रैक्शन करोगे तो कितना आ जाएगा, सब्ट्रैक्शन करेंगे तो वन आ जाएगा, तो वन भी हो सकता है और माइनस वन। ये चार आंसर पॉसिबल है क्योंकि पोलैरिटी के बारे में नहीं गिवन है। तो ये एक ऑप्शन मल्टीपल, सॉरी क्या बोलते हैं, ये मल्टीपल ऑप्शन वाला पार्ट है, इसलिए पूछा जा रहा है। यदि यही आपके पास ऑप्शन नहीं होते तो इस क्वेश्चन को नहीं पूछ सकते क्योंकि इसके चार आंसर आ सकते हैं। यहाँ पे इसलिए पूछ सकते हैं क्योंकि ऑप्शन गिवन है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है, सिर्फ एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है, तो ये वाला नाइन, तो यही बनेगा। ठीक है, समझ में आ रही बात। यहाँ पे मैं फेजर यूज़ नहीं कर रहा हूँ और ऊपर वाले मैंने फेजर से किया है। ये जो एट वोल्ट टेन वोल्ट गिवन है ना, ये आपके पास आर एम एस वैल्यूज़ है। ठीक है, और ये किसी मोमेंट पे बात हो रही है। समझ में आ रही बात, बहुत बढ़िया। ये एक और मज़ेदार प्रॉब्लम देखो भाई, इसमें क्या गिवन है आपके पास, R L series circuit given है, सोर्स का वोल्टेज गिवन है, इंडक्टर के ऊपर हमें पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए किसी एक मोमेंट पे। बहुत बढ़िया बात है। एक काम करते हैं, फेजर बनाते हैं, जल्दी समझ आ जाएगा। ठीक है, आ, वैसे आर की वैल्यू कितनी गिवन है आपके पास, थ्री, और एक्स एल की वैल्यू कितनी, फोर। तो मैं सीधा ही लिख सकता हूँ जेड मेरे पास जो आएगा इम्पीडेंस वो आ जाएगा फाइव। कैसे, इम्पीडेंस ट्राइंगल से जेड की वैल्यू आ जाएगी फाइव। तो जो करंट की वैल्यू है, करंट हमारे पास रहता है V S divide by Z, और फिर कुछ फेज़ के अंदर डिफरेंस, जो भी फेज़ डिफरेंस है वहाँ से। ठीक है, थोड़ा फेजर बनाते हैं और मज़े से पता लगेगा। इधर की तरफ मैं लेता हूँ आर, तो ये हमारे पास है थ्री, ये हमारे पास एक्स एल, और एक्स एल की न्यूमेरिकल वैल्यू है फोर, इधर की तरफ रहेगा हमारे पास जेड, ठीक है, और जेड की न्यूमेरिकल वैल्यू है फाइव। ठीक है, और इधर की तरफ आपके पास ये मैं यदि करंट मानता हूँ तो रेजिस्टेंस के ऊपर करंट और वोल्टेज दोनों सेम डायरेक्शन में रहते हैं तो ये आपके पास वी आर की वी आर की डायरेक्शन हो जाएगी, जो आर वाली वो वी आर हो जाएगा, और एक्सएल की तरफ वी एल हो जाएगा, और जेड की तरफ वी एस हो जाएगा। तो वी एस कहीं ना कहीं ये डायरेक्शन आ रही है वी एस की, ठीक है। और वी एस की डायरेक्शन न्यूमेरिकल वैल्यू आपको पता है कितनी है, टेन साइन ओमेगा टी, बराबर है। और ये एंगल आपके पास है 45 डिग्री, कितना है 45 डिग्री। और ये एंगल कितना है, ये एंगल होगा 37, ये 37 होगा। और यदि मैं वी एल पूछूं, वी एल को मैं लिख सकता हूँ ना। अब देखो करंट की वैल्यू यहाँ से, आप पहले करंट की एग्जैक्ट इक्वेशन देखना चाहते हो तो करंट की इक्वेशन लिख सकता हूँ V S upon Z, ten upon five कितना आएगा टू, तो टू साइन ओमेगा टी, और करंट आपके पास, सॉरी ये 53 डिग्री, करंट आपके पास 53 डिग्री पीछे तो माइनस फिफ्टी थ्री डिग्री, ये आपस करंट की इक्वेशन आ जाएगी, आ जाएगी। और फिर यदि वी एल की बात करूं तो करंट को मैं एक्सएल से मल्टीप्लाई करूंगा तो two multiply by four sine omega T minus fifty three. अब आप पास एक्सएल पे वोल्टेज करंट से 90 डिग्री आगे रहता है तो प्लस का 90 डिग्री, तो ये आ जाएगा eight sine omega T plus thirty seven degree, ठीक है। ये आपके पास आ गई वी एल, कोई दिक्कत नहीं है ना। अब आप चाहो तो टी की वैल्यू पुट कर दो, कितनी है, टी बाई टू, तो ये आपके पास एट साइन ओमेगा, ओमेगा होता है टू पाई अपॉन टी, और स्मॉल टी को कितना है कैपिटल टी बाई टू, ये बात है एट। ये आप पास टी से टी कैंसिल आउट और पाई से पाई कैंसिल आउट, तो आप पास sine pi plus thirty seven, sine pi plus thirty seven आप साइन पाई प्लस थीटा कितना होता है, साइन पाई प्लस थीटा हो जाता है हमारे पास साइन थीटा, और अपन कौन से क्वाड्रेंट में चले गए, थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड में साइन नेगेटिव होता है तो ये माइनस का, माइनस का साइन थर्टी सेवन। अब साइन थर्टी सेवन की वैल्यू कितनी होती है, साइन थर्टी सेवन की वैल्यू होती है थ्री अपॉन फाइव, तो ये आपके पास वैल्यू आ गई। इसे मैं चाहूँ तो लिख सकता हूँ minus twenty four divide by five, ठीक है, ये आपके पास वी एल की न्यूमेरिकल वैल्यू आ गई। अच्छा, मैं कोई और तरीके से भी इस वी एल की इक्वेशन को लिख सकते थे क्या? यहाँ से देखो, वी एल की इक्वेशन आप जेड का जो ट्राइंगल है वही आपके पास वी का ट्राइंगल बनता, तो वी एस की डायरेक्शन तो हमें पता है, और ये आपके पास वी एस यदि हमारे पास इस तरीके से आ रहा है टेन साइन ओमेगा टी, तो ये वी एल मैं सीधे लिख सकता हूँ, ये एंगल 53 है तो ये आपके पास आएगा 8 साइन ओमेगा टी। अब देखो आगे कौन है, तो ये आपके पास 37 से वी एल आ गए तो प्लस का 37। इस तरीके से मैं ये इक्वेशन डायरेक्टली भी लिख सकता था बिना करंट को लिखे भी, ठीक है, क्योंकि जेड वाले ट्राइंगल से आपको एंगल वगैरह पता लग गए तो आप वी एस के हेल्प से डायरेक्ट वी एल लिख सकते थे, ये भी एक तरीका है। तो आंसर हमारे पास कितना आ रहा है, 4.8 वोल्ट। अच्छा, कोई कोई सर नेगेटिव पोटेंशियल डिफरेंस पूछा आप, वो पोलैरिटी की बात करेगा, कौन हायर पे है कौन लोअर पे, उस तरीके से, ठीक है, बहुत बढ़िया।